So Hello Friends, आपका सुवागत है मेरे AllThing YouTube चैनल वीडियो से Friends प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, प्लीज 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 जिसे मैं कोई वीडियो डारा हूँ तो आपको नोटिफिकेशन जट से मिल जाए Friends, जैसे कि पता है कि आपने अपना इगनु का assignment बना लियागा Friends, या कुछ लोग बना रहे होंगे Friends इसका date extend हो चुका है 30 April तकि मैंने उसकी वीडियो बनाई जिया है, आप वो जाके वीडियो देख सकते हैं Friends और मैंने फाइल भी ये फाइल कंप्लीट हो चुकी है, मैंने इसकी वीडियो बनाई थी, फाइल कैसे बनाई है ये गनुके assignment का तो Friends इसकी वीडियो बन चुकी है दोनों, दो वीडियो है वीडियो भी जाके देख सकते हैं, उसका मैंने लिंक डिस्क्रिशन में दे दिया है Friends तो Friends, अगर आपको किसी मेरे पुरानी वीडियो से queries हो Friends तो प्लीज आप मेरे इंस्टागर अकाउन में जा सकते हैं वहाँ से मुझे फॉलो करें और आप वहाँ पर अपना question leave कर सकते हैं और मैं जल से जल रिप्लाइ करने की कुछ कूँँगा Friends Friends, जैसे कि आपको पता है कि आपके admission हो चुके हैं बहुत उच्छो के admission हो गए जनरेशन हो गए और उन्हें file बनानी है assignment की file तो जैसे कि वह जब assignment की file complete कर लेते हैं जब वह अपने study center submit करने जाते हैं तो Friends, कुछ चीजों का आपका ध्यान रखना है क्योंकि बहुत से file misplace हो जाती है तो Friends, उसके लिए आपको एक proof रखना होता है एक में दो proof रखने होंगे आपके उसके पास तो पहला proof में बताता हो कि आपको क्या रकना पड़ेगा प्रूफ के लिए Friends, आपको ना जब आप submit करने जाएंगे एक उनू में अपने study center में assignment submit करने जाएंगे Friends, आपको एक छोटी सी list बनानी होगी Friends तो यह मैं बड़े से list में आपको दिखा रहा हूं इतने बड़े list में आपको दिखांगा मैं यह तो आपको दिखाने क्लिए आपको इतनी सी list slip सी बनानी है list इतनी सी बनानी है आपको लिकर मैं आपको इतने में दिखा रहा हूं Friends, आपको करना क्या है आप जब अपना file complete कर लेंगे Friends और जब आप submit करने जाएंगे जिनको submit करेंगे file Friends, पहले आपको एक slip बनानी है ऐसी slip इसाइसी slip बनानी Friends, उस पर आपको यह लिखना है Friends, टॉप पहले आप एगनू लिख दीजे ठीक है Friends फिर आपको अपना endowment number लिखना है Friends फिर आपको अपना name लिखना है Friends फिर program code फिर subject code फिर assignment, submit date study center code study center date अब यह explain करूँ आपको Friends मैं बतानो इसका क्या हो जब आप यह इस slip में लिख के ले जाएंगे पर assignment आपका जैसे एक file है तो एक slip बनाए दो file है तो दो ऐसे अलग एक slip बनाए name अगरा program code अगरा सब डाले Friends जब आप submit करने जाते हैं तो जैसे आप उन्हें file लेंगे Friends तो आपको इस slip पे मतलब यह slip मांग रहेंगे इस पे return में लिखा होगा आपका इन्टोर नेम, assignment code यह सब आपको उनका signature लेना है और वहाँ पे आपको stamp कर रहाना है stamp भी करा लें by proof के लिए by sense जैसे कि अगर वहाँ पे आपकी file misplace हो जाए खो जाए या कुछ issue आजाए उनके वहाँ पे Friends आपके पास यह proof उनके दिखाने के लिए आपके पास यह proof हुआ कि हाँ मैंने assignment submit किया था Friends तो Friends यह चीज आप जरूर करें Friends तो मैं आपको यह explain करता हूँ कैसे करें पहला आप अपना endowment नमर डाले endowment नमर वह होता है जो आपने admission लिया होगा Friends जब आपके पास आपका iCard आया होगा on a website पे तो एक endowment नमर generate वह होगा Friends यहाँ पे आप लिखे Friends फिर अपना full name लिखे जो आपके admission को करें आपने जो नम भनता है वह वाला नाम लिखे फ्रेंट्स फिर आप Program Code लिखे Program Code क्या लिखना आपको Program Code वह होता है आपना कौन सा Program आपका BA, BCOM वह है Program Code यह वो लिखना है फिर आपको हैं पर अपना सब्जेक्ट कोड लिखना है मतलब सब्जेक्ट कोड यह होता है जैसे कि मैं for example आपको एक assignment का question पर दिखा रहा हूँ यह यह कोर्स कोड हो गया ना कोर्स कोड यह PC यह कोर्स कोड हो गई यह लिखना पी सी O-01 तो यह हो गया हमारा सब्जेक्ट कोड तो आपको यह सब्जेक्ट कोड लिखना है अपर फ्रेंट्स ठीक है फ्रेंट्स फिर आपको यहाँ पर assignment submit date लिखना है assignment date मतलब जिस दिन आप assignment अपना लेके जाएंगे Summit करेंगे महां अपना date लिखना फिर आपको अपना study center code study center code यह main मादर study center code यह होता जैसे कि जहां पर आपका study center है उसका code अगर आपो उसका code नहीं पता तो आप अपना study center का नाम डाले अपने website पर लिखे my study center-atar का नाम डाले फिर लिखे study center code with code यह लिख देंगे ना तो आपका code भी लिखा जागा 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 जिसे PG college.com with code तो आपका code भी वहापे आ जागा तो friends यहाँ आप वह code डाले code आपको उस पर भी मिल जागा जो आपका admission का जिस दिए पाती है बहुत से email email आते है admission का आपके तो वहाप आपका form होगा admission form जा आपने प्रिंटाउट लिखा लागा हो तो वहापे यह study center कूब लिखा हो तो friends वहाँ से भी लिख सकते हैं आपको study center name study center name मतलब college का नाम क्या है कौन study center name क्या है जिसे college का नाम होना चाहिए PG college कुछ भी नाम हो तो यहाँ पर उसका नाम लिखे आप आप सब यह सब आप उनमे उसमें भी दिश्रद जो आपका form भरा होगा ना उसका अपने slip लिखा लिए होगी उसमें भी आपको लिखा होगा यह सब आप friends वहाँ से आप जाके देखके आप लिख सकते friends तो आप यह सब ध्यान रखे अपना नमर लिखे उस पर name लिखे प्रोग्राम को लिखे subject को लिखे लिखे यह लिखे study center code फिश्टेडी center नेम फ्रेंट्स फिर आप यह सब चीज़ को इस पर लिखे छोड़े सिलेफ पर लिखते लिए ठीक है friends फिर आपको उनका आप और signature ले में ले लेना है और स्टैम भी करा लेना है त्वीचर के लिए यह पहला dostaina आपको अपको आतकर पर सारी फोटो क्लिक करें सेबर सब और ले और सबफ ओऑड मेहंगा पड़ा Milliin जिलके आप photo लिकाल के रख ले, click करके, ठीक है, जैसे कि बाचनाँ आपको वाप पर study center पर आपका file खो गया, आपका inform किया उन्होंने, यह अपने update देखा, आपको अपने internet पर देखा कि आपका assignment update नहीं, वह सब का होके, फिर आप inquiry करें कि मैं assignment नहीं हुआ, update तो वह बताएं कि आपको इस खो गया, तो friends, तो आप उसके jerox के लिए कलवा सकते हैं, फोटो के jerox के लिए कलवाएं, और फिर submit कर दे अपने study center में friends, यह दो अपने पाप proof रखें friends, ठीक है friends, जैसे कि मैंने बताया है, आपको ऐसे से बना, friends मैंने file बनाने की video बताई है, वो भी आप ज जाके देख सकते हैं, अच्छी से मैंने बता, यह दो वीडियो है, एक में sound मेरे थोड़ी कम आ रही है, friends के comment आ रहे है, तो friends, उसके लिए sorry, मैंने दूसरी की video में बनाई है, उसमें sound को रहती है, अच्छी है, मैं दोनों की link discussion दे दूँगा friends, ऐसी बनाएं आप, और ऐसी स्टेंप करवा लें friends, friends, यह future के लिए रखना आपके पास, friends, ऐसी आप अपना assignment file बना ले अच्छी है, friends, मैं सारी video डाली है, और यह भी बताएगी, जैसे examination form भी भरना आपको, examination form junior paper देंगे, तो friends, उसके लिए वीडियो बने कैसी examiner form भरे, उसके भी देख सकते हैं, friends, और लाइक कीजिए इस वीडियो डेगो, और share this video, friends, अगर आपको किसी भी मेरे पुरानी वीडियो से queries हो, questions हो, तो आप मेरे Instagram account पर जाएए, इसका मेरे link डिशन ने दे दिया, आप मुझे follow करें, और वहापे आप message मेरे leave कर सकते हैं, friends, तो मैं जज़े ज़न आपके reply question करने कुछ करूँ, friends, okay friends, तो take care, thank you, bye